हेलो स्टूडन्स आप सभी का मेरे यूट चानल प्रण में डॉक्टर अनन्त स्वागत करता हूँ आज हम इस वीडियो में फर कलर इन रैबिट ये जो मुल्टिपल अलिल का एक्जाम्पल है इसके बारे में पूरी जानकरी लेंगे इसके उपर एक्जाम में किस तरह से क्व ज्यादा अलिल होते हैं इसको हम बोलते हैं मुल्टिपल अलिल ब्लड गूरूप इसका एक बेस्ट एक्जाम्पल है वीडियो को लाइक जरूर करिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्स्राइब करिए और बेल आइकोन दब उसके बाद होता है CCH उसको हम चैनल पूलते उसके बाद CCH उसको हम हमें हिमालिया बोलते है और Smalls होता है उसको हम अल्बिनो बोलते है जो capital C, capital C है वो अगोइट कलर प्रोडूस करता है CCH जो है वो चंचिला कलर प्रोडूस करता है यह हम उसको चंचिला बोलते हैं CH को हम हिमालेन बोलते हैं और small c, small c को हम क्या बोलते हैं अल्बिनो बोलते हैं यानि कि completely white कलर तो इसके उपर भहुत बार exam में question पूछे जाते हैं तो यह आप dominance relationship याद रखिए अग्वाइट, चंचिला, हिमालेन और अल्बिनो अब मैं हम आपको पहला example बता रहे है capital c, capital c यानि कि अग्वाइट का यह wild type है और इसका जो fur color होता है वो brown का fur color होता है और यह जो अग्वाइट है वो सभी के उपर dominant होता है एक्सप्रेस कोन होगा तो यह अग्वाइट ही एक्सप्रेस होगा दूसरा इसके बाद वाला dominance है वो है चंचिला इसका body का जो फर होता है वो white होता है लेकिन उसके tip जो होता है वो blackish होता है और यह जो है बाकी दोनों के उपर dominance होता है याने की हिमालेन और albino के उपर dominant होता है लेकिन यह अग्वाइट के उपर recessive होता है आप dominance और recessive relationship जरूर याद रखिए एक्जाम में इसके उपर भूदबार question पूछा गया है तो इसलिए आपको यह याद रखना जरूरी है तीसरा जो है वो होता है हिमालेन अब हिमालेन आप देख रहे हो कि CH CH है जब CH CH या फिर CH small c होगा तब जाके हिमालेन एक्सप्रेस होगा तो यह albino के उपर ही dominant है और इसका जो fur color होता है वो white होता है और nose, paws और ear और tail black होता है इसके expression है और last वाला जो आपका rabbit का fur color है वो है albino यानि कि white fur color होता है और यह small c, small c जब दोनों अलिल रिसिस होते है तब यह एक्सप्रेस होता है यानि कि आप यहाँ पे dominance ही देख रहे हो agwait सब के उपर dominant होता है chinchilla दोनों के उपर होता है हिमालयन albino के उपर तो यह है अलग-अलग type के dominance relationship in fur color of the rabbit आप जरूर याद रखिए इसके dominance relationship याद रखिए पहले कोण dominant है उसके बाद कोण उसके बाद कोण है और उसके बाद कोण है और exam में जो भी question आएगा इसका आप easily solution दे सकते हो